Hello aspirants, I welcome you all at Parcham classes. देखिए आज के सेशन में स्टूडेंट्स हम क्या करेंगे, आज के सेशन में हम लोग आरबीआई के मॉनेटरी टूल्स को समझेंगे। देखो हमने पहले ना एक वीडियो बनाया था जिसके अंदर हमने ये समझा था कि आरबीआई का जो लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी है वो क्या होता है, ठीक है, वो मैंने आपको समझाया था। लेकिन आज की क्लास में मैं आपको इसके सारे टूल्स करवाने वाली हूँ जिसके अंदर CRR क्या होता है, SLR क्या होता है, ठीक है, जो बचे हुए टूल्स हैं मैं उसको बताने वाली हूँ, क्योंकि जो रेपो या रिवर्स रेपो वाले जो ऑपरेशंस थे वो मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ। बट अभी जो है CRR क्या होता है, SLR क्या होता है, ओपन मार्केट ऑपरेशन क्या होता है, इन चीज़ों के बारे में हम डिस्कस करेंगे और ये देखेंगे कि इन सब चीज़ों का महंगाई पे, inflation पे क्या इफेक्ट पड़ता है, कब इनको कम करते हैं, कब इनको ज़्यादा करते हैं, CRR कब कम होगा, CRR कब ज़्यादा होगा, इन सब चीज़ों पे अपने को डिस्कस करना है, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप में से कोई भी स्टूडेंट SSC जीए की तैयारी करना चाहता है, जनरल अवेयरनेस की तैयारी करना चाहता है, तो आप लोग कर सकते हैं parcham Classes के साथ। आपको ऐप डाउनलोड करना है और आपको इस कोर्स पे जाना है। यहाँ पे आपको सारा static GK, polity, history, economy, geography सब कुछ कवर मिलेगा बहुत डिटेल्ड वे में, ठीक है। पूरी टीम हमारी मिलके इस कोर्स को प्रिपेयर करा है। उसके बाद अगर आप सिर्फ इकोनॉमी पढ़ना चाहते हो जी, बिल्कुल जीरो से लेके हाई लेवल तक की आप लोग इकोनॉमी को परचेज कर सकते हैं, ठीक है। इसमें कंप्लीट इकोनॉमी जो है आपको मेरे द्वारा करवाई हुई मिलेगी। दोनों ही कोर्सेज पे अगर आपको डिस्काउंट चाहिए टेन परसेंट का, then you can use my code that is Payal ten. Payal ten code को यूज करके आपको दस प्रतिशत का एक्स्ट्रा ऑफ मिल जाएगा। दोनों कोर्सेज के ऊपर ये ऑफ जो है वो अवेलेबल होगा। हम अपनी क्लास को शुरू करते हैं कि आरबीआई के हाथ में कौन-कौन से ऐसे टूल्स हैं जिससे वो महंगाई को कम या ज्यादा कर लेता है, ठीक है, जिससे वो महंगाई को कम या ज्यादा करता है, इसको हम समझते हैं, क्योंकि ये चीजें ना अभी करंट में बहुत चल रही हैं, क्योंकि अभी हाल ही में आपने देखा रेपो रेट को बढ़ाया है, तो क्यों बढ़ाते हैं, क्या इफेक्ट पड़ता है, कब बढ़ाना है, कब घटाना है, इन सब चीजों को अपने को डिस्कस करना है। तो शुरू करते हैं अपने टॉपिक को, लेट्स गेट स्टार्टेड। तो आरबीआई के दो मॉनेटरी टूल्स होते हैं। पहले तो समझो कि मॉनेटरी टूल्स होता क्या है, समस्या क्या है कि इन टूल्स की जरूरत पड़ी। इसमें देखिए स्टूडेंट्स क्या होता है। अब देखिए आप monetary policy committee, monetary policy committee हमने समझी थी। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी का काम क्या होता है स्टूडेंट्स, इसका काम होता है inflation की रेंज बता देना, inflation की रेंज बता देना, inflation रेंज के बारे में बता देना कि हमें कितनी महंगाई रखनी पड़ेगी ताकि हमारी इकॉनमी हेल्दी तरीके से ग्रो करती रहे। तो मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने क्या बताया, जो inflation रेंज है वो दो हज़ार इक्कीस से लेके दो हज़ार छब्बीस तक, मतलब पांच साल के लिए ये लोग inflation रेंज बताते हैं। और इन्होंने बताया इस टाइम पीरियड में जो inflation रेंज है वो कितनी रहनी चाहिए, वो रहनी चाहिए दो परसेंट से छह प्रतिशत के बीच में। दो परसेंट से छह प्रतिशत के बीच में महंगाई रहनी चाहिए। छह से ज्यादा जा रही है तो गड़बड़ है, दो से कम आ रही है तो गड़बड़ है।
अब ये काम मॉनेटरी पॉलिसी ने ये सर्वे करके बता दिया आरबीआई को कि हमें जो महंगाई है वो इस रेंज में रखेंगे तो अपने देश में सब कुछ बेहतर होगा, अपने देश के अंदर सब कुछ एम्प्लॉयमेंट, प्रोडक्शन, लेबर सारी चीज बहुत तरीके से मैनेज हो पाएगी अगर हम inflation रेंज को दो से छह के बीच में रखते हैं तो। ठीक है, तो अब ये किसको कह दिया एमपीसी ने, मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने ये बात बता दी आरबीआई को। ठीक है, अब आरबीआई का काम है देश के अंदर मनी सप्लाई को यानी कि inflation को कंट्रोल करना। अब आरबीआई अपनी मॉनेटरी पॉलिसी का यूज करेगा, अपने मॉनेटरी टूल्स का यूज करेगा। जैसे भाई आप किसी मिस्त्री के पास जा रहे हो, उसके पास कुछ औजार होते हैं ना, कुछ उपकरण, कुछ टूल्स होते हैं ना, उन टूल्स की मदद से वो आपकी समस्या सुलझा देते हैं। जैसे आप किसी कारपेंटर के पास गए, उसके पास अपने हथियार हैं, आप किसी डॉक्टर के पास गए, उसके पास अपने हथियार हैं आपको सर्जरी करने के लिए। ऐसे ही आरबीआई के पास अपने कुछ टूल्स हैं जिन टूल्स का यूज करके आरबीआई inflation को कम या ज्यादा करता है, उसी को ही कहते हैं मॉनेटरी टूल्स। उन टूल्स का यूज करके मनी की सप्लाई को मार्केट में कम या ज्यादा किया जाता है। तो ये दो तरीके के मॉनेटरी टूल्स होते हैं। जैसे मैं यूं कह दूं, जैसे मैं यूं कह दूं कि आ, मेरे पास ना एक पेचकस है, एक पलास है, ठीक है, समझते होगे ना पेचकस और पलास, नट खोलने का स्क्रू ड्राइवर है एक तो, ठीक है, और एक जो है वो पलास है। इस तरीके से मेरे पास मान लीजिए दो टूल्स हैं। आप कह दो मेरे पास एक तो वो आरी है, ठीक है, जिसे तलवार, तलवार टाइप की वो होती है ना आरी, ऐसे काटने वाली, लकड़ी काटने वाली, ठीक है, तो उपकरण है अलग अलग। ऐसे ही आरबीआई के पास दो उपकरण है, दो टूल्स हैं। दो टूल्स कौन से हैं आरबीआई के पास, वो किन चीजों का यूज करके inflation को कंट्रोल कर रहा है। एक टूल है उसके पास स्टूडेंट्स जिसको कहते हैं हम, जिसको कहते हैं हम क्वांटिटेटिव टूल। क्या कहते हैं उसको? क्वांटिटेटिव टूल, ठीक है, हिंदी वाले स्टूडेंट्स कहते हैं इसको परिमाणात्मक उपकरण। और एक टूल्स होते हैं जिनको कहते हैं हम क्वालिटेटिव टूल्स। क्या कहते हैं? क्वालिटेटिव टूल्स। क्वालिटेटिव टूल्स हम नेक्स्ट सेशन में समझेंगे, अभी हम क्वांटिटेटिव टूल्स पे ध्यान देंगे। इन क्वांटिटेटिव टूल्स में इसका एक और नाम होता है जिसको कहते हैं हम जनरल टूल्स। इसको क्यों जनरल कहते हैं ये आपको लास्ट में समझ आएगा। एक और नाम होता है इसका जिसको कहते हैं इनडायरेक्ट टूल। इन्हीं को ही हम इनडायरेक्ट टूल्स भी कहते हैं। क्यों इनको इनडायरेक्ट कहते हैं वो भी आपको लास्ट में समझ आएगा जब आप ये समझ जाएंगे कि क्वांटिटेटिव टूल्स होते कौन-कौन से हैं। क्वालिटेटिव टूल्स के और दूसरे नाम क्या है? इसको हम सेलेक्टिव टूल भी कहते हैं, सेलेक्टिव टूल भी कहते हैं, और इसको हम डायरेक्ट टूल्स भी कहते हैं। सेलेक्टिव टूल्स भी कहते हैं और इसको हम डायरेक्ट टूल्स भी कहते हैं। ये क्वालिटेटिव टूल्स होते हैं और ये क्वांटिटेटिव टूल्स होते हैं। अब कौन-कौन से टूल्स इसमें होते हैं वो समझेंगे हम लोग। देखो क्वांटिटेटिव में क्या-क्या आता है, एक आता है रिजर्व रेशो, ठीक है, रिजर्व रेशो, इसमें दो चीजें आ जाएंगी स्टूडेंट, एक को कहते हैं CRR और एक को कहते हैं SLR.
दूसरा होता है open market operation, open market operation, ठीक है। तीसरा होता है लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी, जिसके अंदर हमने अलग-अलग चीजें समझी थी, रेपो रेट समझा था, रिवर्स रेपो रेट समझा था, ठीक है, हमने लॉन्ग टर्म रेपो ऑपरेशन समझा था, हमने targeted long term repo operation समझा था, हमने special targeted long term repo operation समझा था। ये सारी चीजें हम लोगों ने समझी थी, ठीक है। तो ये वाली जो वीडियो है ये आप ऑलरेडी देख लेंगे, प्लेलिस्ट में ही आपको मिल जाएगी, मॉनेटरी टूल्स के नाम से, मॉनेटरी पॉलिसी के नाम से ये वीडियो आपको मिल जाएगी। इस वीडियो में हम ये चीजें फिर से डिस्कस नहीं करेंगे। ये वीडियो बनाने का मेरा मकसद ही ये है ताकि जो चीजें रह गई है वो मैं कवर कर सकूं, ठीक है। उसके बाद बैंक रेट को समझेंगे और हम एमएसएफ को समझेंगे। तो इस वीडियो में हमको क्या-क्या समझना है, reserve ratio, open market operation, bank rate और एमएसएफ, ये चारों चीज जो है वो अपने को समझनी है। और जो लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी है इसकी डिटेल्ड वीडियो मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ मॉनेटरी पॉलिसी के नाम से, जो इसी प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगी हमारे चैनल पे। तो अब देख लेते हैं सबसे पहले रिजर्व रेशो क्या होता है। रिजर्व रेशो समझने के लिए आपको एक टर्म समझना पड़ेगा, NDTL. NDTL, net demand and time liability. Net demand and time liability क्या होता है? Net demand and time liability, उसको समझिए स्टूडेंट्स। क्या होता है एनडीटीएल, उसको समझिए। देखो क्या होता है, ये मान लीजिए एक BANK है, ये एक BANK है, इस BANK में तीन लोग आए, पहला आया ए, फिर आया बी और फिर आया सी। तीन लोग इस BANK में आते हैं। ए ने कहा कि मेरे सौ रुपए जमा कर दो, मेरे सौ रुपए डिपॉजिट कर दीजिए अपने खाते में, मेरे खाते में। बी बोला मेरे भी सौ रुपए मेरे अकाउंट में डिपॉजिट कर दीजिए, और सी ने कहा मेरे भी सौ रुपए मेरे अकाउंट में डिपॉजिट कर दीजिए। टोटल डिपॉजिट कितना हो गया उस दिन का? टोटल डिपॉजिट हो गया स्टूडेंट्स तीन सौ रुपए का टोटल डिपॉजिट हो गया, तीन सौ रुपए का टोटल डिपॉजिट हो गया, ठीक है, उस दिन का, पर्टिकुलर एक दिन का किसी BANK का। उसी दिन दो जन और आते हैं, उसी दिन दो जन और आते हैं। एक ने कहा मेरे अकाउंट से मेरे सौ रुपए निकाल के दे दो, कोई डी नाम का व्यक्ति आया, और एक ई नाम का व्यक्ति आया, वो भी बोला मेरे अकाउंट से मेरे सौ रुपए निकाल के दे दो। तो कितने रुपए विड्रॉ हो गए? दो सौ रुपए विड्रॉ हो गए। कितने रुपए विड्रॉल हो गए? दो सौ रुपए विड्रॉ हो गए BANK से। BANK में तीन सौ रुपए जमा हुए थे, दो सौ रुपए निकल गए, BANK में बचा कितना? BANK में बचा केवल सौ रुपया। इन हंड्रेड रुपीज को हम क्या कहते हैं? इसी को ही कहते हैं एनडीटीएल। कैसे निकला एनडीटीएल? कैसे निकला एनडीटीएल? कैसे निकला? हमने क्या किया, डिपॉजिट जितना हो रहा है उसमें से विड्रॉल जो है वो मैंने माइनस कर दिया, डिपॉजिट माइनस विड्रॉल कर दिया, यहां से मुझे एनडीटीएल मिल जाता है, यहां से मुझे net demand and time liability मिल जाती है। अब ये बात की थी मैंने मान लीजिए एसबीआई की, अब अगर आप पीएनबी में जा रहे हो, आप अगर पीएनबी में गए तो वहां पे हो सकता है पीएनबी के अंदर एक दिन में 800 रुपए जमा हुए हैं, ठीक है, 800 रुपए जमा हुए हैं और 200 रुपए वहां से निकल गए हैं, तो इसका एनडीटीएल कितना आ गया, 600 रुपए। फिर आप मान लीजिए चले गए कहीं, फिर आप मान लीजिए चले गए आईसीआईसीआई BANK में, आईसीआईसीआई BANK में मान लीजिए 2000 रुपए जमा हुए हैं और कितने निकल गए यहां से, मान लो 600 रुपए निकल गए, तो इसका कितना हो गया एनडीटीएल, 1400 रुपए। तो जो एनडीटीएल है वो हर BANK का अलग होगा और हर मिनट का अलग होगा, क्योंकि हर एक मिनट में पता नहीं कितने रुपए BANK में जमा हो रहे हैं और कितने रुपए BANK से निकल रहे हैं, ठीक है। तो एनडीटीएल कैसे निकालते हैं, हर BANK का अलग होगा, हर मिनट का अलग होगा और प्रत्येक BANK को अपना एनडीटीएल पॉजिटिव में ही रखना होता है। आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा, मैम अगर किसी ने निकलवा ज्यादा लिए तो 800 रुपए जमा हुए हैं, किसी ने 1000 रुपए निकलवा लिए तो ऐसा नहीं हो सकता। एनडीटीएल हमेशा पॉजिटिव होगा। आपने सुना होगा ना, बैंक्स कह देते हैं आज कैश नहीं है कल आना। वो क्यों ऐसा कह देते हैं? क्योंकि उस दिन जमा तो कम हुआ है और निकलवाने वाले ज्यादा आ गए हैं, विड्रॉल करने वाले ज्यादा आ गए हैं, तो BANK उनको पैसा देगा ही नहीं क्योंकि उसके पास उतना क्रेडिट आया ही नहीं। समझ गए? वो क्या कहेगा, कल आना, कल दे देंगे आपको, आज कैश नहीं है। ये परिस्थिति देखी होगी ना तुमने, ये सिचुएशन BANK के अंदर। तो एनडीटीएल क्या होता है ये I hope आप लोग समझ चुके हो, ठीक है। प्रत्येक BANK को, एवरी BANK को, चाहे वो प्राइवेट है, चाहे वो फॉरेन BANK है, चाहे वो पब्लिक BANK है, वो कैसा भी BANK है, हर BANK को एवरी ऑल्टरनेटिव फ्राइडे पे आरबीआई में ये जानकारी देनी होती है कि मेरे पास एनडीटीएल कितना है, मेरे पास एनडीटीएल कितना है। एसबीआई अपनी जानकारी देगा, पीएनबी अपनी जानकारी देगा, आईसीआईसीआई अपनी जानकारी देगा। हालांकि आरबीआई का जो ई कुबेर प्लेटफॉर्म है, आरबीआई के प्लेटफॉर्म का नाम है ई कुबेर प्लेटफॉर्म। इस प्लेटफॉर्म पे पता होता है किस BANK में कितना जमा हुआ है, कितना निकल गया है, लेकिन उसके बावजूद भी आरबीआई ने ये कहा हुआ है बैंक्स को कि आपको बताना पड़ेगा कि हमारे यहाँ पे एनडीटीएल कितना है, ठीक है। तो एनडीटीएल क्या होता है ये हमने जाना। अब हम इसके आगे बढ़ते हैं। सबसे पहला मॉनेटरी टूल्स अपने को डिस्कस करना है, दैट इज रिजर्व रेशो। क्या नाम है इसका? रिजर्व रेशो। पहले इस रिजर्व रेशो को समझते हैं ये क्या है। देखिए रिजर्व रेशो के अंदर स्टूडेंट क्या होता है, एक होता है CRR, एक होता है CRR और एक होता है SLR. दो चीजें होती है, मतलब कुछ रेशो हमें रिजर्व में रखनी है, कुछ रेशो हमें रिजर्व में रखनी है, उसको हम कह रहे हैं रिजर्व रेशो। कैसे निकलता है, सबसे पहले मैं आपको बता रही हूं कैश रिजर्व रेशो CRR क्या होता है। कैश रिजर्व रेशो, टाइम टू टाइम ये कम ज्यादा होता रहता है CRR. मैं एग्जाम्पल के लिए ऐसा मान के चल रही हूं CRR चल रहा है चार परसेंट। मैं आपको एग्जैक्ट डाटा नहीं बता रही हूं कि कितना चल रहा है, हो सकता है चार ही चल रहा हो। मैं आपको इसलिए बांध नहीं रही हूं कि चार ही रखना है, ये कम ज्यादा होता रहता है, कम कब कम होगा कब ज्यादा होगा उसको भी समझेंगे। बट मैंने अपने एग्जाम्पल के लिए ये सब बताया है कि मान लीजिए CRR चल रहा है चार परसेंट। क्या मतलब हुआ इस चार परसेंट का? क्या होता है CRR? कैश में आपको कुछ रिजर्व रखना है, कैश में आपको कुछ रेशो जो है वो रिजर्व रखना है। क्या, किस चीज का रेशो, किस चीज का कैश, अब इसको समझते हैं। मान लीजिए किसी BANK का एनडीटीएल है हंड्रेड रुपीज। कितना है एनडीटीएल? हंड्रेड रुपीज। भाई तीन सौ रुपए उसमें जमा हुए थे, दो सौ वहां से विड्रॉल हो गए। किसी BANK का एनडीटीएल है हंड्रेड रुपीज, इस हंड्रेड रुपीज का जितना भी CRR है, कितना? चार प्रतिशत। इस हंड्रेड रुपीज का चार परसेंट कितना हो गया स्टूडेंट्स? चार रुपए। BANK को क्या करना होगा, उसके एनडीटीएल का फोर परसेंट यानी एक निश्चित परसेंट, एक फिक्स परसेंट, जितना भी CRR है, CRR एट परसेंट होता तो आठ लिख देती वहां, CRR बारह परसेंट होता तो यहां मैं बारह लिख देती। अभी मैंने क्या कहा, CRR चार परसेंट है तो सौ का चार परसेंट कितना हो गया, चार रुपए। BANK क्या करेगा, इतना रुपया वो आरबीआई में डिपॉजिट करवा के आएगा, इतना अमाउंट उसको आरबीआई में डिपॉजिट करवाना पड़ेगा। मतलब अपने पास वो छियानवे रुपए रख सकता है, चार रुपए वो आरबीआई में जमा करवा के आने पड़ेंगे उसे। ऐसा क्यों? इस चार परसेंट को ही हम CRR कहते हैं, चार परसेंट को ही CRR कहते हैं कि हमने कुछ रेशो रिजर्व में रखवा दिया, कुछ रेशो रिजर्व में रखवा दिया। अब ये कैश का क्या मतलब है? आप देखते होगे, आप किसी जगह पे कोई शॉपिंग की, तुमने टॉफी चॉकलेट कुरकुरा कुछ खरीदा, आप दुकान वाले के पास चेंज नहीं है, मान लीजिए खुले नहीं है, उसके पास चेंज नहीं है, तो दुकान वाला क्या करता है, आपको क्या कहता है, ये टॉफी ले जाओ, पांच रुपए बचे हैं आपके, पांच टॉफी दे देता आपको, ठीक है। तो मतलब पैसे के बदले उसने आपको टॉफी दे दी। ऐसे ही अब BANK को ये चार रुपए आरबीआई में जमा करवाने हैं। BANK ने आरबीआई से पूछा, सर चार रुपए का सोना दे दूं क्या मैं आपको, सर चार रुपए का कुछ और दे दूं क्या मैं आपको? BANK ने क्या कहा, आरबीआई ने क्या कहा कि नाम पढ़ो क्या है, कैश है। आप जो पैसा मुझे डिपॉजिट कराओगे ओनली कैश में करवा सकते हो, आपको अपने एनडीटीएल का जो फोर परसेंट अमाउंट देना है वो ओनली कैश में हो सकता है, और किसी फॉर्म में मैं लूंगा ही नहीं, मैं सिर्फ कैश में लूंगा। इसको कहते हैं कैश रिजर्व रेशो। क्या कहते हैं? Cash reserve ratio.
ठीक है, दिस इज CRR कि हर BANK को उसके एनडीटीएल का एक फिक्स परसेंट आरबीआई में कैश की फॉर्म में जमा करवाना पड़ता है, डिपॉजिट करवाना पड़ता है, उसको कहते हैं CRR. अगर किसी BANK का एनडीटीएल मान लीजिए 400 रुपीज है, अगर किसी BANK का एनडीटीएल 200 रुपीज है, उसका 4% वो आरबीआई में 8 रुपए जमा करवाएगा। किसी BANK का 600 रुपए है एनडीटीएल, तो वो BANK के अंदर कितने रुपए जमा कराएगा, वो आरबीआई में कितने रुपए जमा कराएगा, आरबीआई में 24 रुपए जमा कराएगा, 24 रुपीज जो है वो आरबीआई में जमा करवाएगा। तो आप अपने एनडीटीएल का एक फिक्स परसेंट जो है आरबीआई में कैश की फॉर्म में डिपॉजिट करवाते हो, जिसको कहते हैं CRR. क्यों रखवाते हैं, इसकी जरूरत क्या पड़ी? जैसे आप जब ऑफिसर लग जाएंगे, जब आपकी कमाई अच्छी होगी, अगर आप मैरिड हैं तो अपनी बीवी के पास, अपनी वाइफ के पास, और अगर आप अनमैरिड हैं तो अपनी मदर के पास अलग से थोड़े से पैसे रखवा दोगे कि मम्मी ये ना आप रख लो, या अपनी वाइफ को कहोगे कि ये आप रख लीजिए, थोड़े से पैसे हमारी मुसीबत में काम आएंगे। गुल्लक होता था ना, पिगी BANK, बचपन में डालते थे थोड़ा थोड़ा पैसा, बिल्कुल उसी तरीके से है। आपने अपनी मुसीबत से लड़ने के लिए आरबीआई में पैसा जमा करवा दिया, क्योंकि आरबीआई तो हर BANK का पापा है, हर BANK के फादर की तरह है, वो हर BANK का BANK है। तो उन्होंने क्या कहा कि पापा आप रख लीजिए इतना पैसा, यानी 4 रुपए आप रख लीजिए, ठीक है। हालांकि आरबीआई के ऑर्डर्स हैं कि आपको रखना पड़ेगा, पापा के ऑर्डर हैं बच्चों के लिए, आपको ये रखना पड़ेगा हमारे पास। क्यों रखते हैं हम अपनी इनकम का एक हिस्सा, क्यों सेव करके रखते हैं? ताकि मुसीबत में काम आए। ऐसे ही मान लीजिए, मैं ये एसबीआई का केस बताती हूं आपको। मान लीजिए हम सबके, आपके और मेरे, हम सबके अकाउंट जो है एसबीआई में है, हम सबके अकाउंट में एक एक करोड़ रुपया बढ़िया पड़ा हुआ है, अच्छा मजेदार हम जिंदगी जीते हैं, BANK अकाउंट में 1 करोड़ रुपया अपना, तो सोचो अपनी लाइफ कितनी लैविश होगी। मान लीजिए 1 करोड़ रुपया जो है BANK में है। अब किसी ने अफवाह फैला दी, किसी ने ऐसे र्यूमर्स फैला दिए कि जो एसबीआई है ना वो तो बर्बाद होने वाला है, हम सब लोग अपनी अपनी मर्सिडीज लेके निकलेंगे बाहर और आरबीआई, एसबीआई में पहुंच जाएंगे कि भैया तुम बर्बाद होने वाले हो, हमारा तो 1 करोड़ दे दो, तुम्हें आग लगे हमें कोई मतलब नहीं है, हमारा पैसा हमें दे दीजिए। अब एसबीआई क्या करेगा? एसबीआई के पास जितना डिपॉजिट आया था वो पहले ही लोन में चुका चुका, वो पहले ही लोन में दे चुका। एसबीआई के पास पैसा है नहीं, कस्टमर सारे पहुंच गए उसके पास पैसा लेने के लिए। अब एसबीआई आरबीआई को कहेगा कि आरबीआई मैंने आपके पास 4 रुपए रखवाए थे, मैंने आपके पास CRR रखवाया था, प्लीज वो पैसा मुझे दे दीजिए। इधर से तो आरबीआई एक सर्कुलर जारी करेगा कि ये सिर्फ एक अफवाह है, एसबीआई बिल्कुल सिक्योर है, कोई दिक्कत नहीं है, और उधर से उसको CRR का पैसा दे देगा कि ये पकड़िए और ये अपने कस्टमर्स को आप दे दीजिए, उसको संतुष्ट करिए, उनको सेटिस्फाई करिए।
तो क्यों रखवाते हैं? ताकि किसी BANK में किसी भी तरीके की मुसीबत आ रही है कल को, लास्ट रिजोर्ट में आपका पैसा बचा हुआ है। अंतिम में जब कुछ नहीं बचा तो हम गुल्लक फोड़ देते थे घर का कि ठीक है कुछ नहीं है, पैसे नहीं बचे, गुल्लक फोड़ दो। ऐसे ही यहाँ पे आरबीआई किसे कहेंगे कि हमने आपके पास CRR का पैसा रखा है, आप वो पैसा अब हमें दे दीजिए। इसको कहते हैं CRR. और क्यों रखते हैं वो भी आपको समझ आ गया। आप अपनी मम्मी के पास सेविंग्स रखवा रहे हो, क्यों रखवा रहे हो? ताकि कल को कोई मुसीबत आए तो आपको दिक्कत ना हो। ठीक है, ये होता है CRR, ये हमने समझा। अब इसको महँगाई के साथ अपने को रिलेट करना है। सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए कि inflation के साथ रिलेट करने के लिए हमें क्या जानना है, inflation के साथ कैसे रिलेट होगा उसको समझिए। Inflation कब होती है, महँगाई कब होती है? जब डिमांड ज्यादा हो और सप्लाई कम हो तब inflation होता है। मैंने आपको समझाया हुआ inflation वाले टॉपिक में। जब डिमांड ज्यादा हो, सप्लाई कम हो, तब inflation होता है, है ना। अब ये डिमांड ज्यादा क्यों होती है, ये डिमांड ज्यादा क्यों होती है? किसी भी इंसान के पास जितना ज्यादा पैसा होगा, जितना ज्यादा मनी होगा, उतनी ही ज्यादा डिमांड होगी। अगर पैसा ही नहीं होगा तो आप डिमांड कहां से करोगे? मान लीजिए मेरे पास पैसे ही सिर्फ पचास रुपए हैं, मैं थोड़ा ना सोचूंगी मुझे गाड़ी लानी है। मेरे पास पचास लाख रुपए हैं तो मैं सोचूंगी मेरे पास गाड़ी लानी है। यानी जितना ज्यादा पैसा मेरे पास होगा मैं उतनी ही डिमांड की बात करूंगी और उतनी ही ज्यादा मैं महँगाई बढ़ा दूंगी। अब ये पैसा कहां से आता है, ये मनी कहां से आता है? अगर बैंक्स आपको चीप लोन्स दे रहे हैं, बैंक्स आपको चीप लोन्स दे रहे हैं, सस्ते सस्ते लोन दे रहे हैं, चीप लोन्स दे रहे हैं, तो आपके पास पैसा ज्यादा होगा। चीप लोन्स का मतलब क्या है, बहुत बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि बिल्कुल बेसिक से हम लोग समझ रहे हैं। मैं बिल्कुल ये कंसीडर करके बताती हूँ आप लोगों को कि आपको कुछ नहीं आता है और मैं बिल्कुल एक रॉ बच्चे को मुझे तैयार करना है, मैं उस हिसाब से बता रही हूँ। चीप लोन्स का मतलब क्या होता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट कम। भाई ब्याज की दर जो है ना लोन पे बहुत ही कम है। आप कहोगे बस इतना सा इंटरेस्ट लगेगा, चलो यार थोड़ा सा और पैसा दे दो फिर तो लोन का। यानी जितना चीप लोन्स आपको मिलेंगे उतने ज्यादा पैसा आप लाओगे, उतना ज्यादा डिमांड करोगे और उतनी ज्यादा inflation हो जाएगी। ये तो inflation का कंसेप्ट था। अब हमें क्या करना है, हमें इसको CRR से लिंक करना है, हमें इसको CRR से लिंक करना है। मैं आपको दो केस बताती हूँ, ए केस और बी केस, ए केस और बी केस। पहले केस में एनडीटीएल है आपका हंड्रेड रुपीज, दोनों ही केस में हम एनडीटीएल लेंगे हंड्रेड रुपीज आपको समझाने के लिए, हंड्रेड रुपीज, और यहां भी एनडीटीएल कितना है, हंड्रेड रुपीज। इस केस में CRR मैंने ले लिया चार परसेंट। अब मैं क्या करती हूँ, मैं इसमें इसको बढ़ा के देखती हूँ कि क्या होता है जब CRR बढ़ा दें तो। मैंने बढ़ा दिया, अब आरबीआई में कितना रुपया जाएगा फर्स्ट केस में? एनडीटीएल का फोर परसेंट यानी फोर रुपए। और सेकंड केस में कितना जाएगा? एनडीटीएल का आठ प्रतिशत यानी आठ रुपए। BANK में बचा कितना लोन देने के लिए? BANK में लोन देने के लिए कितना बचा, रिमेनिंग कितना रहा? यहां रहा नाइन्टी सिक्स रुपए और यहां रहा नाइन्टी टू रुपए, है ना, नाइन्टी सिक्स रुपए और नाइन्टी टू रुपए। अब तुम ऐसा देखो कि कौन से केस में BANK ज्यादा लोन दे सकता है, कौन से केस में BANK ज्यादा लोन देगा। यहां ज्यादा लोन देगा, मोर लोन्स देगा क्योंकि उसके पास पैसा ज्यादा है, और यहां लेस लोन देगा क्योंकि उसके पास पैसा कम है। जितने कम लोन देगा उतना कम लोगों के पास पैसा होगा, जितना कम पैसा होगा उतनी कम वो डिमांड करेंगे और उतनी कम inflation हो जाएगी, inflation जो है वो कम हो जाएगी। तो आपकी inflation कब कम हुई? आपकी inflation कम कब हुई? जब आपने CRR को चार से बढ़ा के आठ परसेंट कर दिया। मतलब आरबीआई क्या कह रहा है कि अब की बार चार नहीं, अब की बार तुझे आठ रुपए देने हैं मुझे, आप चार रुपए मत भेजना, आठ रुपए भेजना, आपके पास कम बचेंगे, आप कम लोन दे सकोगे, कम लोन दोगे तो कम डिमांड होगी मार्केट में। तो जब कभी भी inflation को कंट्रोल करना होता है CRR को बढ़ा दिया जाता है। जब कभी भी inflation को कंट्रोल करना होता है CRR को बढ़ा दिया जाता है। इसको कहते हैं CRR, cash reserve ratio. Slide से समझ लें अब, ठीक है, क्या कहता है CRR, कैसे उसको लिंक करते हैं, तो एक बार हम स्लाइड से समझ लेते हैं। देखिए, bank must keep this much deposit with RBI. जितना भी CRR होता है उतना अमाउंट BANK को आरबीआई में डिपॉजिट करना पड़ता है। इस पे आरबीआई, अब आप एक बात बताओ, आप अपनी गुल्लक में पैसा डालते थे जब, वहां से ब्याज भी मिलता था क्या आपको? वहां से पैसा सौ का पैसा दो सौ होके निकलता था क्या? जितना डाला है उतना ही मिल रहा है। ऐसे ही ऐसे ही आरबीआई इसके ऊपर कोई इंटरेस्ट पे नहीं करेगा आपको, क्योंकि आरबीआई ने नहीं मांगे थे कि भैया तू मेरे को दे दे, प्लीज दे दे, ऐसा नहीं। वो आपकी हेल्प करने के लिए अपने पास रख रहा है। आरबीआई इंटरेस्ट पे करता है अपने डिपॉजिट पे, ठीक है। सिर्फ कुछ ऐसे सिचुएशन है, एक ही बार ऐसा हुआ था जब आरबीआई ने इंटरेस्ट दे दिया था, बट नहीं देता। आप इस लाइन को भूल ही जाओ, एक्सेप्ट वाली लाइन को भूल ही जाओ, नहीं देता CRR पे इंटरेस्ट देता ही नहीं है ये, ठीक है। BANK अर्न्स नो प्रॉफिट, बैंकों को कोई प्रॉफिट नहीं होता इस पैसे पे, कोई प्रॉफिट नहीं होता क्योंकि कोई इंटरेस्ट तो मिलता ही नहीं है इस पे, ठीक है। CRR सबसे पहले किसने सजेस्ट किया था? ब्रिटिश इकोनॉमिस्ट जेएम कीन्स ने इसको सजेस्ट किया था और सबसे पहले इसको यूएस के सेंट्रल BANK ने रखना शुरू किया था अपने सेंट्रल BANK के पास। यूएस के बैंक्स ने इसको अपने सेंट्रल BANK के पास रखना शुरू किया था सबसे पहले, ठीक है। ये बात कहाँ लिखी हुई है कि CRR रखना पड़ेगा? ये बात आरबीआई एक्ट उन्नीस सौ चौंतीस में लिखी हुई है। आरबीआई एक्ट नाइनटीन थर्टी फोर में ये बात लिखी हुई है कि आपको CRR मेंटेन करना पड़ेगा, ठीक है। और inflation को कंट्रोल करने के लिए, कॉम्बैट का मतलब क्या होता है? टू फाइट फ्रॉम, inflation से लड़ने के लिए, inflation से जीतने के लिए CRR को बढ़ा दिया जाएगा, CRR को इंक्रीज कर दिया जाएगा। क्यों इंक्रीज कर दिया जाएगा अभी मैंने आपको समझाया, क्यों इंक्रीज कर दिया जाएगा अभी मैंने आपको समझाया। देखिए जितना ज्यादा CRR होगा उतना कम लोन जो है वो मार्केट में जाएगा, जितना कम लोन जाएगा उतनी कम डिमांड जो है वो मार्केट से होके निकलेगी। ठीक है, तो CRR क्या होता है ये आप लोग समझ गए होंगे पूरी बात। अब हम चलते हैं किस पे, अब हम चलेंगे SLR पे। SLR means statutory liquidity ratio. Statutory liquidity ratio नाम क्या है? Statutory liquidity ratio. देखो स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो क्या होता है। अब वो BANK था, उस BANK का एनडीटीएल कितना माना था अपने ने? सौ रुपए माना था। ठीक है, उस सौ रुपए में से चार परसेंट पैसा हम कहां दे आए? CRR का पैसा था और उसको हम आरबीआई में दे आए। कहां दे आए? आरबीआई में दे आए। SLR चल रहा है मान लीजिए एटीन परसेंट, मैं वैसे ही रैंडम कुछ भी ले रही हूं, मान लीजिए SLR चल रहा है एटीन परसेंट, ठीक है, मान लीजिए एटीन परसेंट चल रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ? एनडीटीएल का अट्ठारह परसेंट, एनडीटीएल का अट्ठारह परसेंट, मैंने छियानवे का अट्ठारह नहीं कहा, आपको ऐसे नहीं गिनना कि चार परसेंट तो आरबीआई में गया अब बचा छियानवे, नो, मैं कह रही हूं टोटल एनडीटीएल का अट्ठारह परसेंट, अट्ठारह मतलब जितना भी SLR होगा, अठारह बीस पच्चीस तीस जितना भी होगा, टोटल एनडीटीएल का अट्ठारह परसेंट BANK खुद के पास रखेगा, इटसेल्फ खुद के पास रखेगा, ना आरबीआई को दे रहा ना किसी कस्टमर को दे रहा है, उसको खुद के पास रखना पड़ेगा, मजबूरी है क्योंकि आरबीआई के ऑर्डर है। अब BANK को यार रोना आ रहा है, क्यों? BANK ने कहा सर चार परसेंट आपने मंगवा लिया, अट्ठारह आपने हमारा यहां रोक के रख दिया, हमको लोन से तो कमाई होती है, आपने हमारा लोन ही बंद कर दिया, इतना सारा पैसा तो आपने हमारा रिजर्व में ही रखवा दिया, हम लोन कैसे दें, हम कमाई कैसे करें? तो आरबीआई ने क्या कहा, ये तो करना पड़ेगा, इसका कोई ऑप्शन नहीं है। तो SLR का पैसा BANK खुद के पास रखता है, किस फॉर्म में? किस फॉर्म में? जैसे वहां पे क्या कहा आरबीआई ने कि आप सिर्फ कैश में दोगे, आप सिर्फ कैश में पैसा जमा करवा सकते हो, क्योंकि नाम है कैश रिजर्व रेशो। तो BANK ने पूछा भी अट्ठारह परसेंट जो मैं खुद के पास रख रहा हूं पैसा जोड़ के, अट्ठारह रुपए, सौ का अट्ठारह परसेंट अट्ठारह रुपए जो मैं खुद के पास रख रहा हूं, ये भी मुझे सिर्फ कैश में रखने हैं। BANK ने कहा नहीं नहीं, सिर्फ कैश में नहीं रखने, आपका मन करे तो कैश में रख लो, आपका मन करे तो सोना खरीद के रख लो अट्ठारह रुपए का, और आपका मन करे तो किसी सिक्योरिटी में यानी गवर्नमेंट सिक्योरिटी के अंदर ये पैसा लगा दीजिए। अब ये नया शब्द आया गवर्नमेंट सिक्योरिटी, बताऊंगी क्या होता है।
आपका मन करे तो आप कैश में रख लो अट्ठारह रुपए, आपका मन करे आप सोना खरीद के रख लो, आपका मन करे आप SARKARI प्रतिभूति यानी गवर्नमेंट सिक्योरिटी खरीद लो। It is up to you कि आप क्या कर रहे हो, पर किसी ऐसे रूप में रखना, पैसे को किसी ऐसे फॉर्म में रखना जहां से आप जल्दी से उसको कैश में कन्वर्ट करा सको। ऐसा नहीं अठारह रुपए की प्रॉपर्टी लेके छोड़ दी आपने और फिर जब बेचने की बारी आई तो समय लग रहा है। नो, आप किसी भी ऐसे फॉर्म में इसको कन्वर्ट करें, अपने पास रिजर्व रखें जहां से आपको जल्दी से कैश में कन्वर्ट कराना पड़े तो आप करवा सकते हो। जैसे सोना है, कभी भी कैश में कन्वर्ट करा लो, दिक्कत आती नहीं। गवर्नमेंट सिक्योरिटी है, किसी को भी बेच के आप कैश में कन्वर्ट करवा सकते हो, ठीक है। तो ये होता है SLR कि आप कितना अमाउंट पैसा खुद के पास रख रहे हो, किस किस फॉर्म में, कैश की फॉर्म में, गोल्ड की फॉर्म में और गवर्नमेंट सिक्योरिटी की फॉर्म में, यानी मोस्ट लिक्विड फॉर्म्स के अंदर आप लोग उस पैसे को रख रहे हो, ठीक है। अब आप कहोगे मैडम ये SLR क्यों रखते हैं, क्यों रखते हैं, क्यों रखते हैं? अब यहां पे एक लड़का है, लड़के का नाम है, क्या रखें, लड़के का नाम रख दिया हमने अभिषेक, ठीक है। मान लीजिए लड़के का नाम अभिषेक है। अभिषेक की नौकरी लग गई, बढ़िया वाला पढ़ाई वो कर रहा है, ठीक है। अब अभिषेक ने क्या किया, उसमें से कुछ पैसा जो है वो अपनी मम्मी को दे दिया, अपनी सेविंग जो है उसने अपनी मम्मी के पास करवा ली, ठीक है, अपनी मम्मी के पास उसने सेविंग करवा ली, ठीक। अब मम्मी के पास उसने, उसकी सैलरी थी मान लीजिए वन लाख रुपीज, उस वन लाख में से ट्वेंटी थाउजेंड रुपए मान लो उसने अपनी मम्मी के पास रखवा दिए थे। अब क्या हुआ, अभिषेक के पीछे गुंडे लगे हुए हैं, हैं ऐसे गन लेके, गन लेके ऐसे उसके हाथ में गन है, ठीक है, गन बना देते हैं हम यहाँ, ये गन है उनके हाथों में, और अभिषेक के पीछे गुंडे लगे हुए हैं कि मेरे पैसे दे, पैसे दे, नहीं तो आज तुम्हें मारेंगे। अब अभिषेक बार बार अपनी मम्मा को कॉल कर रहा है, मम्मी फोन उठाओ यार प्लीज, गुंडे लगे हुए हैं पीछे, फोन उठाओ, फोन उठाओ। मम्मी किटी पार्टी में डांस कर रही है, मजा आ रहा है उनको किटी पार्टी में, उन्होंने फोन सुना नहीं साउंड में, म्यूजिक में। अब अभिषेक को यार बड़ा दुख हो रहा है कि मैंने मम्मा को पैसे दे क्यों दिए, मम्मी को दे दिए सो दे दिए, मुझे भी कुछ पैसे अपने पास रखने चाहिए, कुछ पैसे मुझे खुद के पास रखने चाहिए, मुझे अपनी पॉकेट मनी अपनी पॉकेट में सेव करके रखना चाहिए, कुछ पैसा जो है खुद के पास सेव करके रखना चाहिए। मम्मी पता नहीं कॉल उठाए ना उठाए, कल को सौ बात है, कहीं दिक्कत ना हो जाए। तो ऐसे ही ऐसे ही आपने वो पैसा CRR वाला कहाँ जमा करा था, वो पैसा आपने आरबीआई में दिया था, ठीक है। अब आरबीआई में भी पैसा आते आते प्रॉब्लम हो सकती है, सौ बात है, आरबीआई पास करे आपका पैसा ना करे, छत्तीस बात हो जाए, कुछ भी हो सकता है। इसलिए आप एक रिजर्व खुद के पास भी रखते हो, एक रिजर्व खुद के पास भी रखते हो, खुद के पास वाले रिजर्व को ही हम SLR कहते हैं। वो पैसा आप कैश में रखो, वो पैसा आप गोल्ड में रखो, वो पैसा आप गवर्नमेंट सिक्योरिटी में रखो, ये आपकी मर्जी है। ये होता है SLR.
ठीक है, क्या होता है SLR? अब आप कहोगे मैडम CRR पे तो बैंकों को कोई भी प्रॉफिट नहीं हो रहा था, इसमें तो कोई भी प्रॉफिट नहीं हो रहा था, क्योंकि ये पैसा बस आपने गुल्लक में जाके यानी आरबीआई में जाके डलवा दिया, ना तो आरबीआई इस पे ब्याज दे रहा, कुछ नहीं दे रहा, इस पे आपको कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा था। क्या यहाँ भी कोई प्रॉफिट नहीं होगा? आप खुद दिमाग लगाओ, प्रॉफिट होगा। आपने अठारह रुपए का गोल्ड खरीद लिया था, हो सकता है ये गोल्ड शाम को पच्चीस रुपए का हो जाए, गोल्ड के प्राइस बढ़ जाए, गोल्ड जो है पच्चीस रुपए का हो जाए। आप क्या करोगे, पच्चीस में से सात रुपए तो आप अलग निकाल लोगे यूज करने के लिए और अट्ठारह रुपए फिर से जाके वहां पे रख दोगे। हमको तो अट्ठारह रुपए मेंटेन करना है SLR. तो SLR पे आप प्रॉफिट अर्न कर सकते हो, बट CRR पे आप प्रॉफिट अर्न नहीं कर सकते। समझ गए CRR और SLR क्या होता है? CRR कहाँ रखा? आरबीआई में। SLR कहाँ रखा? BANK ने खुद के पास। CRR पे भी लोन नहीं दे रहा है, SLR पे भी लोन नहीं दे रहा है, ये दोनों रिजर्व होते हैं। CRR किस फॉर्म में रखा? कैश की फॉर्म में। SLR किस फॉर्म में रखा? कैश, गोल्ड, गवर्नमेंट सिक्योरिटी की फॉर्म में। ठीक है, क्लियर हुआ? CRR रखना है ये बात कहाँ लिखी हुई है? आरबीआई एक्ट 1934 में। SLR रखना है ये बात कहाँ लिखी हुई है? बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट 1949 में। ठीक है, तो ये होता है CRR और SLR. अब आप कहेंगे मैडम कि SLR को कम ज्यादा कब करा जाता है, क्यों करते हैं, समझो। हम वही समझते हैं इसका inflation के साथ क्या रिलेशन है। एनडीटीएल दोनों ही केस में सौ सौ रुपए है, एनडीटीएल दोनों ही केस में सौ सौ रुपए है। फर्स्ट केस में SLR मान लीजिए ट्वेंटी परसेंट है और सेकंड केस में SLR मैंने मान लिया पच्चीस परसेंट है। फर्स्ट केस में BANK जो है खुद के पास कितना रखेगा? BANK अपने पास बीस रुपए रखेगा और सेकंड केस में कितना रखेगा? पच्चीस रुपए रखेगा। लोन में कितने दे सकता है? एटी रुपीज दे सकता है और यहां लोन में सेवेंटी फाइव रुपीज दे सकता है। अब आप एक चीज को देखो, जितना कम लोन, जितना लेस लोन, जितना लेस लोन उतनी लेस डिमांड, उतनी लेस डिमांड, उतनी लेस inflation, उतनी ही लेस inflation. ठीक है, और हो गई कंट्रोल inflation. यानी inflation को कंट्रोल करने के लिए SLR भी बढ़ा दिया जाता है, SLR भी इंक्रीज कर दिया जाता है, बीस से पच्चीस कर दिया। जितना ज्यादा SLR मतलब BANK उतना ही पैसा खुद के पास रिजर्व में रखेगा, वो लोन में नहीं देगा। लोन में नहीं देगा तो inflation कंट्रोल हो जाएगा। यानी inflation को कंट्रोल करने के लिए SLR भी बढ़ा दिया जाता है। This is statutory liquidity ratio. यानी कहने का मतलब क्या हो गया स्टूडेंट, आरबीआई ने क्या कहा बैंक्स को, आरबीआई ने बैंक्स को क्या कहा कि देखो भैया चार परसेंट तो तुम मुझे दोगे और अट्ठारह परसेंट आप खुद के पास रख रहे हो, बाईस परसेंट पैसा आपके एनडीटीएल का, बाईस परसेंट पैसा ऐसा है, बाईस परसेंट अमाउंट ऐसा है जिसको आप रिजर्व में रखोगे, इससे आप लोन नहीं बांटोगे, लोन नहीं दोगे, इस पैसे का बाईस परसेंट का आप लोन नहीं दोगे। ये चार परसेंट CRR सिर्फ कैश की फॉर्म में होगा, अट्ठारह परसेंट SLR की फॉर्म में होगा। ठीक है, तो this is CRR and SLR, CRR and SLR. तो एक बार देख लेते हैं SLR क्या है।
Bank must keep this deposit in liquid asset with itself, खुद के पास, such as cash, gold, government security, treasury bill. ये भी समझेंगे क्या होता है, बट नेक्स्ट लेक्चर में समझेंगे। यहाँ पे कुछ प्रॉफिट हो सकता है, मैंने बताया ना, जैसे ट्रेजरी बिल से इंटरेस्ट मिल रहा है, ट्रेजरी बिल से फायदा हो गया, गवर्नमेंट सिक्योरिटी से इंटरेस्ट मिलेगा, गोल्ड के प्राइस कम ज्यादा हो रहे हैं। ये banking रेगुलेशन एक्ट 1949 के अंडर आता है कि SLR रखना पड़ेगा। अभी 18% चल रहा है, ये कम ज्यादा होता रहता है, कब कम होगा कब ज्यादा वो भी मैंने आपको बता दिया। SLR को 40% से ज्यादा नहीं कर सकते, ये बात जरूरी है। SLR को आप 40% से ज्यादा नहीं कर सकते और inflation को कंट्रोल करने के लिए SLR बढ़ाया जाएगा। तो ये था CRR और SLR, और दोनों को मिला के क्या कहते हैं? CRR और SLR दोनों को मिला के क्या कहते हैं? दोनों को मिला के कहते हैं फ्रैक्शनल रिजर्व। क्या कहते हैं? फ्रैक्शनल रिजर्व। मतलब आप अपनी अमाउंट का एक फ्रैक्शन जो है वो रिजर्व में रख लेते हो, दिस इज फ्रैक्शनल रिजर्व। ठीक है, तो क्या होता है CRR और SLR, आई होप आप लोग समझ गए हैं। तो हम एक बार पीछे चलते हैं, हमने देखो क्या कर लिया है, हमने रिजर्व रेशो कर लिया है। ठीक है, हम लोग लिक्विडिटी एडजस्टमेंट फैसिलिटी पहले ही कर चुके हैं। अब नेक्स्ट लेक्चर में आपको बाकी की चीजें समझाऊँगी क्योंकि बहुत लेंदी हो जाएगा और दिमाग ऐसे भरना जाएगा कि मैम ने क्या ही बता दिया। तो क्वेश्चंस हालाँकि मैंने हर टॉपिक के लिए प्रिपेयर किए थे, बट देख लेते हैं जितना समझा हमने उसमें से कितने क्वेश्चंस जो है वो कवर हो रहे हैं। ठीक है, अच्छा पहला क्वेश्चन देखो, मॉनेटरी पॉलिसी किसको कहते हैं? The process by which the parliament controls the money. क्या मॉनेटरी पॉलिसी में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का कोई रोल होता है? नहीं। Process by which central bank और monetary authority controls the supply of money, यही होता है। ये वो प्रोसेस है जहां पे आरबीआई या मॉनेटरी अथॉरिटी जैसे मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ये सप्लाई ऑफ मनी को कंट्रोल करता है। तो आंसर क्या आ गया? बी। आंसर क्या आ गया? बी। अगला क्वेश्चन है, who is the central monetary authority in India? Central monetary authority कौन है, कौन सारी मॉनेटरी पॉलिसी को बनाता है? तो आंसर क्या आ गया? आरबीआई। मॉनेटरी शब्द आ जाए तो आरबीआई, फिस्कल शब्द आ जाए तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। इसके बाद अगला क्वेश्चन क्या है, रेपो रेट क्या है? वैसे पता है तो आप इसको देख लेना, ठीक है, बट मैंने अभी रेपो पिछले वीडियोस में करवाया था, अभी इस वाली वीडियो में नहीं कराया, तो उसके हिसाब से आप लोग आंसर्स कर सकते हो। इसका मैं बता देती हूँ। What is meant by repo rate? Rate at which RBI lends commercial bank in place of government security. RBI commercial bank को lend करता है, बिल्कुल सही बात है। Rate at which commercial bank lends to client, ये नहीं। आंसर क्या आएगा? Only one. ये वो है जहां पे आरबीआई बैंक्स को उधार देता है जिस रेट ऑफ इंटरेस्ट पे, उसको कहते हैं। ठीक है, मैंने एक्सप्लेन नहीं किया बट फिर भी आंसर बता दिया। क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर आप करेंगे। क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर आप लोग कमेंट सेक्शन में करेंगे कि what is CRR. It is a percentage of bank deposits that they keep with the RBI as gold deposits only.
It is deposit made by banks with RBI in the form of reserve और बैलेंसेस। मैं थोड़ा सा हिंदी में बता देती हूँ ये क्या कह रहा है, CRR क्या होता है। ये वो परसेंट है जो BANK जो है आरबीआई में डिपॉजिट करता है सिर्फ गोल्ड के रूप में। और सेकंड स्टेटमेंट कह रहा है ये वो डिपॉजिट है BANK की जो आरबीआई रिजर्व रखता है या बैलेंस रखता है आरबीआई में, जो बैंक्स जो है आरबीआई में रिजर्व रखता है या बैलेंस रखता है। ठीक है, तो आपको बताना है क्या सही है CRR के बारे में, only one, only two, both या नन। आई होप आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया। नेक्स्ट सेशन में ओपन मार्केट ऑपरेशन और ये सब चीजें भी पढ़ेंगे। वीडियो बहुत ज्यादा लेंदी हो जाता है तो इस वजह से मैंने CRR और SLR पे ही ध्यान रखा। हमने दो कंसेप्ट समझ लिए हैं जो मॉनेटरी पॉलिसी यानी कि inflation को कंट्रोल करने का तरीका होता है। ठीक है, thank you so much, take care, bye bye. और कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करिएगा ताकि मैं देखती रहूं कि तुम्हें कुछ समझ भी आ रहा है या नहीं आ रहा है। ठीक है, आई होप आप लोग इंजॉय कर रहे हो सीरीज को। Thank you so much, take care, bye bye.